ओम्नमश्युवाय स्री रूद्र सहिंता का छठा अध्या है इसमें ब्रह्मा जी ने सिव तत्तु का वर्णन किया है ब्रह्मा जी कहते हैं हे नारद तुम सदैव जगत के उपकार में लगे रहते हो तुमने जगत के लोगों के हित के लिए बहुत उत्तम बात पूँची है जिसके सुनने से मनुस्य के सब जन्मों के पापों का नाश हो जाता है उस परंब्रह्म सिव तत्तु का वर्णन मैं तुम्हारे लिए कर रहा हूँ सिफ्टत्य का स्वरूप बहुत सुन्दर और अधूत है जिस समय महाप्रले आई थी और पूरा संसार नश्ट हो गया था तथा चारों और सिर्फ अंधकारी अंधकार था अकास वा ब्रह्मांद, तारोवा ग्रहों से रहित होकर अंधकार में डूब गये थे सूरी और चंद्रमा दिखाई देने बंद हो गये थे सभी ग्रहों और नक्षत्रों का कहीं पता नहीं चल रहा था दिन रात अगनी जल कुछ भी नहीं था प्रधान आकास और अन्यतेज भी सून्य हो गए थे शब्द इस पर्स गंध रूप रसका अभाव हो गया था सत्य असत्य सब कुछ खत्म हो गया था तब सिर्फ सत्य ही बचा था उस तत्यों को मुनिजन एवं योगी अपने हिर्दय के भीतर ही देखते हैं वानी, नाम, रूप, रंग, आदिकी वहां तक पहुँच नहीं है उस परंब्रंब के विशे में ज्यान और आग्यान से किये गए संबोधन के द्वारा कुछ समय बाद अर्थात, स्रिष्टी का समय आने पर एक से अनेक होने के संकल्प का उदय हुआ तब उन्होंने अपनी लेला से मूर्थी की रचना की वह मूर्थी संपून एस्वर तथा गुनों से युख संपन सर्व ज्यानमई एवं सब कुछ प्रुदान करने वाली है यही सदासिप की मूर्थी है सभी विद्वान इसी प्राचीन मूर्थी को इस्वर कहते हैं उसने अपने सरीर से स्वक्ष सरीर वाली एवं स्वरूब भूता सक्त की रचना की वही परमशक्ती प्रकृती गुनमै और बुद्धित्व की जन्नी कहलाई उसे शक्ती अंबिका प्रकृती संपून लोकों की जन्नी त्रिदेवों की माता, नित्या और मूल कारण भी कहते हैं उसकी आठ भुजाओं एवं मुख की शोभा विजित्र है उसके मुख के सामने चंद्रमा की कांती भी खेण हो जाती है विविन प्रकार के आभूशन एवं गतियां देवी की शोभा भढ़ाती है वे अनेक प्रकार के अस्त्र सस्त्र धारन किये हुए है सदासिप को ही सब मनुसिप परम, पुरुश, इस्वर, सिवसंभू और महिस्वर कहकर पुकारते हैं उनके मस्तक पर गंगा, भाल, में चंद्रमा और मुख में तीन नेत्र सोभा पाते हैं उनके पांच मुख हैं, तथा दस बुजाओं के स्वामी इवं त्रिशूलधारी हैं वे अपने शरीर में भस्म लगाए हैं उन्होंने सिव लोग नामक शेत्र का निर्माड किया है वह परम पावन इस्थान का सी नाम से जाना जाता है यह परमोक्षदायक स्थान है इस शेत्र में परमानंद रूप शिव पार्वती सहित निवास करते हैं शिव और शिवा ने प्रलैकाल में भी उस इस्थान को नहीं छोड़ा इसलिए शिव जी ने इसका नाम आनंदवन रखा है एक दिन आनंदवन में घूमते समय शिव शिवा के मन में किसी दूसरे पुरुस की रचना करने की इच्छा हुई तब उन्होंने सोचा कि इसका भार किसी दूसरे व्यक्ति को सौंप कर हम यहीं कासी में विराजमान रहेंगे ऐसा सोचकर उन्होंने अपने वाम भाग के दसवें अंग पर अमरित मल दिया जिससे एक सुंदर पुरुस वहां परकाट हुआ जो सांत और सत्वगुरों से युक्त एवं गंभीरता का अथा सागर था उसकी कान थी इंदर नील मड़ी के समान स्याम थी उसका पूरा शरीर दीव सोभा से चमक रहा था तथा नेत्र कमल के समान थे उसने हाथ जोड़कर भववान सिव और सिवा को पुरणाम किया तथा प्रातना की की मेरा नाम निश्चित कीजिए यह सुनकर भववान सिव हंसकर बोले कि सरवत्र व्यापक होने से तुमारा नाम विश्चित होगा तुम भगतों को सुख देने वाले हो जाओगे तुम यहीं स्थिर रहकर तप करो वही सभी कारियों का साधन है ऐसा कहकर सिव जी ने उन्हें ज्यान पुरदान किया तथा वहां से अंतरध्यान हो गए तब विश्चित जी ने बारा वर्स तक वहां दिव तप किया तपस्या के कारण उनके सरीर में अनेग जलधाराई निकलने लगी उस जल से सारा सूना आकास व्याप्त हो गया वह ब्रह्मरू जल अपने इसपर्स मात्र से पापों का नास करने वाला था उस जल में भगवान विश्चुन ने स्वयम शैन किया नार अर्थात जल में निवास करने के कारण ही वे नारान कहलाए तबी से उन महात्मा से सब तत्तों की उत्पत्ती हुई पहले प्रकृती से महान और उससे तीन गुण उत्पन हुए तथा उनसे अहंकार उत्पन हुआ उससे शब्द, स्पर्स, रूप, रस और गंध एवं पाँच भूत प्रकट हुए उनसे ज्ञानेंद्रियां एवं कामेंद्रियां बनी उस समय एकाकार 24 तत्व प्रकृती से प्रकट हुए एवं उनको ग्रहन करके परमपुरुष नारायन भगवान सिब जी की इच्छा से जल में सो गए ओम नमस्यवाय